हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और यूजीसी यहाँ पर ये आपको दिख रहा है और इसने जो नेट 2023 कौन सा वाला एग्ज़ाम, जून वाला जो एग्ज़ाम कराया था, उसके रिज़ल्ट को लेकर यहाँ पर गुड न्यूज़ है दोस्तों आप सभी के लिए। और गुड न्यूज़ क्या है वो मैं आपको बताती हूँ और क्यों गुड न्यूज़ है उसका कारण भी बताऊँगी। वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा। ये देखिए, ये हैं एम जगदीश कुमार, आपको पता है चेयरमैन यूजीसी। इनका ट्वीट है, देखिए, NTA aims to announce the results by twenty six and और ट्वेंटी सेवन जुलाई, और किसका, नेट का एग्ज़ाम का रिज़ल्ट जो है। तो एनटीए जो है जुलाई के यानी कि लास्ट वीक में छब्बीस या सत्ताईस जुलाई में अपना रिज़ल्ट जो है वो डिक्लेयर करने की उम्मीद रख रही है, कोशिश कर रही है। तो ये गुड न्यूज़ है क्योंकि इससे पहले क्या था कि अगस्त के सेकंड वीक में इसका रिज़ल्ट आने की उम्मीद थी। इनका खुद का ही ट्वीट था एम जगदीश कुमार जी का कि अगस्त के सेकंड वीक में जो है रिज़ल्ट आएगा, फाइनल रिज़ल्ट। लेकिन देखिए कितना अपडेट है कि 26 या 27 जुलाई को रिज़ल्ट आ जाएगा, यानी कि अगले हफ्ते आप लोगों का रिज़ल्ट आ जाएगा। बस इतना है कि साइट अच्छे से चले, रिज़ल्ट सही से देखने को मिले, प्रोविजनल आंसर की की तरह प्रॉब्लम्स ना हो, बस ये है। तो ये गुड न्यूज़ है जो बच्चे रिज़ल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं जिन, तो उनके लिए एक अच्छी खबर है। और अगर कोई अपडेट होगा तो आपको यहाँ पर वो लोग बता देंगे, ये यहाँ पर कहा है। और इससे ये है कि जो बच्चे कभी फॉर्म भरने का सोच रहे हैं या कहीं वैकेंसी है तो उनके लिए एक अच्छा चांस भी है। जैसे ही रिज़ल्ट आएगा उसके बाद आपका सर्टिफिकेट भी अपलोड हो जाएगा साइट पे और आप अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। और कभी वैकेंसी आएगी तो आपको पता ही है कि अब तो हायर की वैकेंसी के लिए केवल नेट है इम्पोर्टेंट, और तो आप अगर नेट क्वालिफाइड हैं तो फॉर्म आसानी से, चाहे वो कॉलेजेस में निकले वैकेंसी चाहे यूनिवर्सिटीज़ में डाल सकते हैं। तो ये बहुत अच्छी न्यूज़ है क्योंकि लगभग फिफ्टीन डेज़ पहले है ना रिज़ल्ट आने की उम्मीद है, क्योंकि अगस्त के सेकेंड वीक में जब कह रहा है जो व्यक्ति और फिर उसके बाद जुलाई में ही रिज़ल्ट आए तो बहुत अच्छी बात है। और काफ़ी तेज़ी से काम हुआ है इस बार का, जो भी रिज़ल्ट आया एग्ज़ाम हुआ उसको लेकर पूरा जून 2023 का। तो अब दिसंबर 2023 का जिन लोगों को एग्ज़ाम देना है उसके लिए बिल्कुल तैयारी में लग जाइए, उसका भी ऐसे ही जल्दी से एग्ज़ाम होगा और जल्दी ही रिज़ल्ट आएगा, आप देखिएगा। तो मिलती हूँ आपसे इसी प्रकार की किसी और न्यूज़ के साथ, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।